तो चलो स्टार्ट सब्सक्राइब तो लास्ट क्लास में जो है हम लोगने मॉडुलस के बारे में सीखा था एक बार जल्दी से मॉडुलस के बारे में रिवाइब कर लिए पहला पॉइंटर ये सिखा था अगर मॉड के अंदर ऐसी कॉंटिटी ए जो एंटारली पॉजटिव है तो मॉड को ओपन करते हुए क्या होगा वो एधित बाहर आजाएगी तो दूशा कॉइंट सिखा था एक अगर मॉड के अंदर कोई कॉंटिटी है इस एंटारली नेगेटिव तो इसको मॉड के बाहर निकलना है मतलग उसका आउट्वुट लिखना है तो वो कॉंटिटी जो एंटारली नेगेटिव बाहर आएगी और साथ में उसके आगे माइनस नहीं आ जाएगा कि अगर मॉड के अंडर कोई कॉंटिटी बॉग में करें लिए कि हम लोग को यूविल है टीट एक टीट एक यह आप पर मॉट को परने के लिए लोग को प्या करना पड़ेगा इस लेना पड़ेगा इसनी बात समझ में आई अच्छा वो केसे कैसे लेटेसे वह लोग में लास्ट क्लास में सिखाता हूं जैसे और एक्जाम्पल मॉट के अंदर कहीं ऐसा लिखा है एक्स स्कूर माइनस 3X प्लस 2 है उस मॉट को उपन करने के लिए फेले जो अंदर वाला पंशन है उसका में अगर ग्राफ बनाता उसका ग्राफ कुछ ऐसा बनता एक्स स्कूर माइनस 3x प्लस 2 है यह 1 और यह 2 तो हम लोको क्या परता चलता कि अगर x 2 से बढ़ा है एक एकस ग्रेटर देन तू तब ग्राफ उपर था और अगर x लेटर देन वन है तब ग्राफ उपर था तो मैं केस वन ऐसा लेता कि इफ x is greater than equal to 2 और x is less than equal to 1 इन एकस एकस स्क्वार प्लस 3x प्लस 2 पोसिति होता तर्फोर, mod of x square minus 3x plus 2 पोसिति वन प्लस 2 तो हो कैसे बाहर आती? as it is उसके बाद case 2 में क्या करता? ये ये वाला और ये वाला x को अपने क्या करते? कि आगर x 1 से 2 के बीच में होता है तो उस समय x square minus 3x plus 2 उसका x 1 से 2 के बीच में होना मतलब ये वाला x होना उस समय x square minus 3x plus 2 एक नेगेटिव आउपुट देरा होता तो इन दैट सिनारियो mod of x square minus 3x plus 2 अंदर वाली quantity तो बाहर आएगी गी और साथ में एक माइनस साइन आजी लगे आएगी तो इतने से सब लोग कंफर्टेबल हैं एक बार कमेंट करेंगे ये अपन ने लास्ट क्रास में शिचा था अब देखो आगे पर संदिए अब देखो आगे पर संदिए अब देखो आगे। अब लेके, मौदलिस रर्लेकेड एक्वेल से रलेकेशन को शॉलकर दो जैसे और एकम्पलव टूसलिए बूस्ट स्क्वेर्ट माइनस3 x क्लस2 इस थाल तो कुछ हो 4 वो ये एक मौदलिस प्रुक्राप्टेशन है का क्या मतलब है क्या मतलब है क्या मॉद वाला टब लगा या second mod of x minus 1 plus mod of 2x minus 3 is equal to 9 तो ये क्या है ये सब थीजर वाट ये सब हमारे modulus equation ये सब भर गणक्यों सब्सक्राइब में ये सब पर गण्या है। है यह सर अ बोलो है यह सर बोला है तो अब देखो पहली चीज है कि अगर मौट के अंदर कुछ एक्सप्रेशन लिखा है मौट अफ एक्स और बाहर जो है कोई कॉंस्टेंट कॉंटिटी लिखी है और दूसरी चीज है कि मौट के अंदर कोई एक्सप्रेशन लिखा है देखो fx का क्या मतलब है fx का मतलब है कि it is an expression in x fx का क्या मतलब है it is an expression in x और बाहर जो है constant के बजाए कुछ एक variable quantity लेकिए हो px px मतलब it is some another expression in x ठीक है तो ऐसे डो टाइप क्यों हो सकते हैं हमारे मॉद्लफ एक्वेशन ठीक है तो अब मेरी बात कि में जो पहला टाइप है जैसे कुछ जैसे मान लोग बोले कि मॉड ओफ कुछ भी अंदर कुछ भी है वो 7 के बराबर है मॉड ओफ कुछ भी वो 7 के बराबर है तो इसका मतलब हम लोग ऐसा कह सकते हैं क्या कि अगर ये कुछ भी खुद प्लस 7 या माइनस 7 होता तो उसका मॉड जो है वो 7 के बराबर हो जाता अगर मॉड ओफ सम्थिंग इस प्लस 7 तो यह कब पॉसिबल है जब यह मॉड के अंदर वाली चीज प्लस 7 हो या माइनस 7 हो इसका क्या मतलब है कि मॉड के अंदर वाली चीज प्लस या माइनस 5 हो समझ म्याई बात is this clear to everyone yes sir so if this clear question solve solve mod of x square minus 5x plus 5 is equal to 1 find a value of x find a value of x x x 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 5, 5, 6 , 7, 7, 8, 8, 8, 7, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 11, 11, 12, 11, 11, 11, 12, 11, कि यह वन है कि मॉट मॉट ऑफ सम्थेंग इस इक्वल टू वाना इसका वर्चत क्या होना चाहिए कि अंदर वाली चीज या तो प्लस वन होनी चाहिए या तो माइनस वन होनी चाहिए अंदर वाली चीज इधर प्लस वन और माइनस वन अच्छा वन को इदर लेकर आ जाओ बतलब X स्कुल मैंस 5X प्लस 4 इस इक्वल टू जिरू या इस मैंस वन को इस दर लेकर आ जाओ X square minus 5X plus 6 is equal to 0. तो अब इस quadratic को solve करोगे तो X की value 1,4 आ जाएगी. और इस quadratic को solve करोगे तो X की value 2,3. 2,3 आ जाएगी. और का क्या मतलब होता है? और का मतलब होता है? Union. Union मतलब कि सब को एक साथ include कर देना union का ये मतलब होता है. तो हम लोग क्या लिखेंगे? X जो है 1,2,3,4. यह हो गया हमारा आंसर. Is this question clear to everyone? Is this question clear to everyone? Yes, sir. Okay, next question एक बार तुम देखो. इसमें किसी को doubt है क्या? Sir. हाँ, बोलो. इसमें किसी को doubt है किसी student को? No, sir. No? Fine. Okay. अब आपने वो question है, minus 1 के लिया? देखो. अगर mod of something 1 के बराबर है, इसका मतलब यह कब हो सकता था? जब mod के अंदर या तो plus 1 हो, या तो mod के अंदर खुद minus 1 हो. तभी तो उसका mod जो है, वो वो ना सकता था. इसका मतलब यह वाली चीज या तो plus 1 हो जाए, या तो minus 1 हो जाए. यह वाली चीज क्या है? यह वाली चीज क्या है, या तो plus 1 हो जाए, या तो minus 1 हो जाए. अब इस 1 कोई दला है, इस minus 1 कोई दला है. इससे यह equation बना, इससे यह equation बना, दोनों को solve किया तो यह x की वाल्यू है. ओक्यों सर्थ. पक्का? समझा? या सर्थ. ओक्यों सर्थ. फसस्स पुक्यों सर्थ. यह था वाल्यू तुर्यू? यह पूली नियू? यह आए पूली यह च आए. यह वाल्यू बान दलाए. not possible negative इसमीप तुआ्ट एक्सक्टिटिगर्ट जो दुद्धिगर्टा इसमसाइब लिए डिसमाइब एक्सपक्टिगर्ट जो इसमाइब तो मॉड्ट कैसा उकूट देगा जो इसमाइब टूट जो इसमाइब पॉड़िटिव देगा Or output हमेशन? Positive! M&n. So क्या कभी भी positive number negative number के equal हो सकता है? So I will say no value of x is possible no value of x is possible कि इसको इसमें डाउट है तो अब दे कोई क्रूएं पॉल्स मताना है तुमको कि जैसे कहीं लिखा है कि mod of effects is the and then then and fx is equal to यह टू होगा पॉल्ड दो पॉल्ड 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 अब लुड लुड अब लुड अब लुड टू लुड लुड शब्लब चैट बॉक्स में लिखेंगे अब लुड अब लुड अब लुड बस्तार है वोईस्लेक कर रहा है क्या? आसर, कर रहा था अब इने कर रहा है ओके ठीक है हाँ, तो क्या बोल रहा है तो जैसे मानलो यह की equation लिखा हुआ है कि mod of fx is equal to a then fx is equal to plus minus है तो एक बार इसमें एक बार a को positive quantity लिया और दूसरी बार एक ओ negative quantity लिया ठीक है? तो अगर तो एक negative quantity लिया सर बहूत लग हो रहा सर बहुट लग हो रहा हाँ सर बहुट लग हो रहा सब्धे लग करते हो यह सब्दापर रहा तो जैसे जो हमारा अपना ये वाला एक्जामबल था अगर तुम देखो तो यहां पर मैंने a को पॉजिटिव लिया था और इस वाले एक्जामबल में a को नेगेटिव लिया था तो जब a नेगेटिव होता तो उस समय तुम लोग डिरेक्टली क्या लिख दिये थे तो यहां पर तो यहां पर तुम सचो की a नेगेटिव होता तो मैं डिरेक्टली क्या लिख दिता की कोई भी लिख पॉसिबल नहीं है लेकिन मैंने a के बारे में कमेंट किया कि मैं दुबस यह बला कि a एक रियल नमबर है तो पॉसिटिव भी नेगेटिव भी भी वो सकता था तो इस देर इक्वेशन mod of fx is equal to a then fx is equal to plus minus a यह हमेशा true नहीं होगा यह false होगा यह true कभ होगा it will be true when when बताओ a is a positive integer not integer any number it will be true when a is a positive number ठीक है is this clear yes sir अब को समझ में आया mod of fx is equal to a को solve करते वक्त fx is equal to plus minus a हम लोग तभी लिखेंगे जब a एक शूर शॉर्ट पॉजिटिव नंबर है sir अगर वहाँ पर आपने लिखा नहीं होता कि a is a real constant हो true रहता कि false तो भी false ही रहता है तो भी false ही रहता है एक के बारे में अगर मैं specifying ना भी करूँ then also it is understood की एक real number है okay sir thank you sir कभी भी अगर कुसी variable के बारे में specifying नहीं किया जाए तो what do we expect that variable is a real number okay sir okay so अब मेरी बाद ध्यान से सुनो जैसे यहां पर mod of fx is equal to एक quantity लिखी है ठीक है यह quantity हो सकता है कि constant भी हो हो सकता है कि variable भी हो अगर यह quantity हमेशा positive है always positive तो अपने लिख सकेंगे fx is equal to plus minus this कुछ भी ठीक है चाहे यह constant हो चाहे यह variable हो सर एक बार आप इस बादा के सा समझ भी निया है अगर कोई equation दिया हुआ है यह equation है कि mod of fx is equal to plus minus sorry some कुछ लिखा हुआ इसर हो सकता है कि यह constant number भी लिखा हो हो सकता है कि यह कोई variable भी लिखा हो लेकिन यह हमेशा positive है यह जो output दे रहा है वह हमेशा positive है तो उस case में हम लोग को अगर solve करना होगा इस equation को तो हम लोग fx is equal to plus minus यह वाली चीज लिखेंगे जिसे मैं तुम लोग को एक example दिखाता हूँ say for example mod of x is equal to x square plus 2 mod of x is equal to what? x square plus 2 तो देखो mod के सामने जो सामने चीज लिखी है वो क्या है एक constant है कि variable है variable है एक sign के बारे में बता हूँ इसका sign कैसा होगा always positive always positive always positive होगा तो मैं क्या करूंगा यह एक equation है यह question है और पुछा जगा है कि x क्या value होगी तो अब इस question को solve करने के लिए मैं क्या करता x is equal to plus minus यह चीज लेका x square plus 2 ठीक है plus minus यह चीज कुछ भी जो लिखा होगा अंदर इससे क्या हो गया अब इससे question दो पार्ट में divide हो गया एक बार तो x is equal to plus x square plus 2 और दूसरा पार x is equal to minus x square minus 2 तो यहां से x square minus x plus 2 is equal to 0 और यहां से x square plus x plus 2 is equal to 0 समझ में आया yes sir तो यहां से अगर तुम discriminant देखो इस quadratic का तो इस quadratic का discriminant क्या आ रहा है negative तो यहां से जो x की value आएगी दो non real values of x और इस quadratic का भी discriminant negative आ रहा है तो यहां से जो x की value आएगी दो अगें non real values of x यह बात समझ में आई यह बात समझ में आई yes sir is this clear to everyone तो यहां से 4 x की value आएगी यहां से 4 x की value आएगी क्लियर है क्लियर है सब को yes sir यहां से 4 x की value आएगी वो चारो के चारो क्या होगी non real value non real value खीक है so अच्छा यहां पे हम लोग अब पहली बात मेरे को कौन बताएगा कि यहां पे हम लोग इसको देखके डारेक्ली इसके सामने प्लस माइनस क्यों लगा दी है sir क्योंकि यहां अग। क्यों आग। आग। यहां प्लस माइन मतलभ यह यह वाली चीज जो है जो की हमेशा पॉजिटीव पुट दे रहे जो की हमेशा कैसा उटूट दे रहे पॉजिटीव ऑउट्ग तो अगर मॉट के सामने अल्वेस पॉजिटिव वाली चीज लिखी है तो अंदर वाली चीज इस एकपल तो प्लस माइनस जो राइएंड साइड लिखा है इस दिस तिस तिंग क्लियर? यस सर्थ यस सर्थ अब अगर कहीं ऐसा लिखा है mod of fx is equal to something यह something एक constant भी हो सकता है एक variable भी हो सकता है but always negative output देगा यह तो यहां से हम लोग x की value के बारे में क्या कमेंट कर सकता है not possible but sir mod cannot give output as negative mod cannot give output as negative so since mod cannot give output as negative therefore I will say no value of x will be possible is this point clear to everyone yes sir okay तो यह दूसरा था दूसरा सिनारियो था परला सिनारियो था यह वाला था mod of fx is equal to some something जो constant यह variable हो सकता था और वो हमेशा positive output देता अचा इसे मानलो इसका example मैं कैसे लिख सकता हूं जैसे question कोई तुम लोग ही बता हूं मैं यहां पर आसे लिख जो mod of x plus 4 is equal to say something minus x square minus x square minus 1 से mod of x plus 4 is equal to minus x square minus 1 अब यहां पर क्या हो रहा है कि mod तो जो output देना है वो positive output देना है और यह वाला जो output देना है वो always negative not possible तो यहां पर तो possible हो नहीं सकता this thing is not possible therefore no value of x ऐसी कोई x की value हो यह नहीं सकती ठीक है shall we move further yes sir fine अब देखो अब हम लोग आगे बढ़ते है third scenario में third scenario है कि mod of fx is equal to something एक वेरियेबल है ठीक है और यह कभी-कभी positive output भी सकता है और कभी-कभी negative output भी सकता है तो मैंने इसको constant नहीं रख बोला मैंने इसको constant नहीं बोला constant तो एक ही output देगा या तो positive नहीं रख बोला तो कै वोला क्या हो लग हो रहा है sir, वोईस नहीं रहा है yes sir, भहँ लग हो रहा है sir, नहीं लग हो रहा है sir, लग नहीं हो रहा है यह से सुन लो जिसको लाग होड़ा था मैं फिर से एक्समें करता हूं जिसे mod of fx is equal to something है और यह positive और negative दोनों output दे सकता है और यहां पर variable ही लिखा यहां पर obvious ही बात है मैं constant नहीं लिख सकता क्योंकि constant लिख दिया होता तो constant तो मतलब एक number होता है 2, 3, minus 5, minus 7 तो उसका तो sign हमेशा retained रहेगा जो sign है वो ही रहेगा तो constant नहीं एक variable लिखा तो यहां पर अब मैं mod को open करने के लिए fx is equal to plus minus कुछ भी तो नहीं लिख सकता हूं यह तो तभी लिख सकता हूं जब यह वाली चीज क्या हो entirely positive हो not possible जब यह वाली चीज जो कुछ भी है वो entirely positive हो so in such cases positive case consider बता रहा हूं इन such cases to solve such modulus equation we need to take cases to open modulus term okay in such cases we need to to take cases to open modulus term okay you have a critical point yes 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 in the last class I taught you how to open modulus term to take cases okay now let me explain this how to solve such type of questions so just like a question how to solve no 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 X-1 mod of 2X-4 is equal to X-1 then find X then find X अब देखो इदर जो right hand side लिखी है ये एक variable term है कैसे टाइप का variable term है linear वाला और याद है मैंने last class में बताया था कि जो linear term होते है वो positive और negative output दोनों देते है जो linear term होते है वो क्या करते है positive और negative output दोनों देते है is this thing clear अच्छा मेरे को mod जो open करना है तो वो mod open करने के लिए हम लोग को इसके बारे में सोचना है कि इस mod के अंदर वाली quantity कब zero हो रही होगी critical point ठीक है तो हम लोग ने critical point निकालने के लिए क्या किया कि mod के अंदर वाली quantity को zero put किया उससे तुमारी x की value क्या जाएगी 2 from there we will get the value of xf 2 so अब हम लोग क्या करेंगे what we will do we will plot 2 on the number line हम लोग क्या करेंगे 2 number line पर प्लोट करेंगे तो अब दो केस लेंगे पहला केस होगा if x is greater than equal to 2 और दूसरा केस होगा if x is less than 2 खीक है अब केस लेने के बाद हम लोगों ने क्या किया केस लेने के बाद हम लोगों ने question लिखा जो question given है mod of 2x-4 is equal to x-1 अब देखो जब x 2 से बढ़ा होता तो इस mod के अंदर वाली quantity क्या होती positive तो mod open कैसे होता as it is जो अंदर वाली चीज है वही बाहर आ जाती है तो 2x-4 is equal to x-1 इससे जो x की value आती वो क्या आती 3 आती अच्छा ये जो x की value आ रही है उसको मैं चेक करूंगा कि क्या ये x की value क्यों इस condition को satisfy कर रही है की नहीं क्या 3 greater than equal to 2 होता है बोलो होता है भाई 3 तो इधर आता है ना greater than equal to 2 मतलब ये वाली चीज इसका मतलब इस x को I am going to accept हम लोग इस x को क्या करेंगे accept करेंगे अगर by chance मान लो यहाँ पर x greater than equal to 2 होता और यहाँ पर x is equal to minus 1 आ जाता है तो फिर हम लोग उस x को accept नहीं कर रहे हैं क्यों क्योंकि वो इस interval में आई नहीं रहा है अब दूसरा if x is less than 2 फिर से question लिखा question तो क्या था mod of 2x minus 4 is equal to x minus 1 अब अगर x 2 से छोटा है मतलब mod के अंदर वाली quantity कैसी होगी negative उसको open करने के लिए हम लोग क्या करेंगे minus sign minus sign के साथ open करेंगे is equal to either to x minus 1 लिख दिया मतलब minus 2x plus 4 is equal to x minus 1 so 3x is equal to 5 therefore x is equal to 5 by 3 5 by 3 मतलब 1.67 के राउंद कुछ is that value of x less than 2 5 by 3 के 2 से चोटा है yes sir yes sir तो अपने क्या करेंगे कि x is equal to 5 by 3 को भी अपने solution सेट का पार्ट मान लेंगे so x की जो दो वैल्यू दाई those two values of x are 3 and 5 by 3 यही x की दो वैल्यू है जो इस question को इस question के solutions खिर से देखो अप question क्या था कि mod of 2x-4 is equal to x-1 sir यहाँ sir लेकिन x-1 positive negative दोन हो सकता है हाँ positive negative दोन हो सकता है इसलिए तो मैंने question को 2x-4 is equal to plus minus x-1 पर नहीं लिका हाँ थीक है क्योंकि वो positive negative दोन हो सकता है तो अब हम लोग इस तरीके से solve नहीं कर रहे है we are not solving in this way इस तरीके से solve नहीं कर रहे है mod of fx is equal to कुछ भी है fx is equal to plus minus कुछ भी हम लोग तभी लिख सकते हैं जब ये वाली quantity अमेशा positive हो फिर वो तो है नहीं इसलिए इस question को solve करने का दूसरा तरीका by taking cases तो अब तुमको इस बात से परिशान नहीं हो ना कि x-1 का क्या हो रहा होगा वो question में अपने आप adjust हो जा रहा होगा तो ऐसे questions को जहां पर जो राइट-hand side वाली quantity लिखी है वो positive और negative output दोनों दे सकती हो उस cases में हम लोग को question solve करने के लिए क्या करना पड़ेगा what we have to do critical point और cases तो cases किसलिए लेते हैं modulus को open करने के लिए we need to take cases to open the modulus term so अब critical point निकाला critical point निकालने के लिए क्या किया 2x-4 को 0 कर दिया तो इससे x की value क्या आ गई 2 आ गई तो अब हम लोग क्या करेंगे दो case लेंगे एक case होगा x greater than equal to 2 और दूसरा case होगा if x is less than 2 तो अगर x greater than equal to 2 होता और question हो फिर question हम लोग लिखते है mod of 2x-4 is equal to x-1 अब x अगर greater than equal to 2 होता तो यह वाली quantity entirely positive होती mod के अंदर वाली quantity तो उसको में कैसे उपन करता as it is और इदर जो x-1 हो तो ऐसा ही लिखके आ जाता तो यहां से x की value क्या आती बी आती फिर यह जो x की value आती उसको में check करता कि क्या वो इस interval में like कर रही है कि नहीं कर रही है अगर like कर रही है अगर like कर रही है तन I will accept और अगर नहीं कर रही तन I am going to reject it अब केस चुलिया x less than 2 उसमें जो है mod of 2x-4 is equal to x-1 है अब यहां पर mod का अंदर वाली quantity negative है तो वो कैसे open होगा minus sign दिसा so minus of 2x-4 is equal to x-1 so minus 2x plus 4 is equal to x-1 so 3x is equal to 5 और x is equal to 5 by 3 so x की value 5 by 3 आई तो उसको check किया कि क्या वो इसको satisfy कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो वो कर रहा है x is equal to 5 by 3 इसको satisfy कर रहा तो हमारा final answer क्या हो गया 3 and 5 by 3 sir ऐसे एक दो पुश्ण और दो ना पुश्ण दूंगा पहले सब लोग यह बता हो यह concept clear है yes sir sir x equal to minus 1 आपने कैसा उसको निकाला cross किया ना अपने उसको ओ कैसा मिलाथ है किदर x equal to 3 के नीचे नहीं नहीं वो तो मैने एक्जामपल लिया है विटा कि अगर मान लोग by chance यहाँ पे x की value minus 1 आजाती solve कर ने पे x की value से minus 1 आजाती तो मैं उस x को accept नहीं करता क्योंकि वो greater than equal to 2 वाले inequality को follow नहीं करता मतलब एक तरी के सम्मलों को क्या करना है यह जो x आरहा है और यह जो inequality है दोनों satisfy होने चाहिए sir what's about x equal to 2 x equal to 2 so 0 हो जाएगा so x is equal to 2 so mod of 0 is equal to 0 यह हो साथ the mod के अंदर वाली चीज वही सें बाहर आगा ऐसे साथ एक है okay so is this point clear to everyone sir but x-1 अपने आप कैसे adjust हो जाता है उसका sign sir आपने बोला ना x-1 के बारे में कुछ करने की ज़रहत नहीं है तो उसका sign अपने आप कैसे adjust हो जाता है plus minus x-1 का sign कुछ नहीं हुआ देखो x-1 जो यहाँ पर लिका था same उतारा मैंने यहाँ पर x-1 जो यहाँ पर लिका था same मैंने उतारा यहाँ पर x-1 तो जैसे था वैसे ही है अभी भी बस जो जिसका sign change हो रहा है वो mod वाले का sign change हो रहा है क्योंकि mod को अपन कर रहा है वो क्या रहा है कि cases लेने से एक बार mod के अंदर वाली quantity entirely positive हो जा रही है और एक बार दूसरे case में mod के अंदर वाली quantity entirely negative हो जा रही है तो जब mod के अंदर वाली quantity वो पॉंटिटिव है, जो मोग कैसे ओपेड़ों का? अग सिसलेas, तो क्या लीकिल राज़ी और अगरांद फॉंटिटिटी एंटायरी निगतिव है, जो मोग कैसे ओपेड़ों माइनसस्थाइंस. तो इसी चीज़ को इस़ी चीज ब्राबर लिखा है, यह पुरा mod जो है, that is equal to this entire thing. और यह x-1 जैसे था वैसे है, जो equal to sign जैसा था वैसे है अभी भी. Okay, thank you sir. सब को आगया समझ में? Sir, वह answer नहीं 0 answer नहीं निकना है. क्या? 0 answer में नहीं निकना है, sir. 0 क्यों आएगा? 0 कहीं से आया, क्या हमारा answer? 0 कहां से आया, बताओ. Sir, एक जगा से जरो भी लिखना है, क्या answer की तरह? एक जगा से answer 3 आया, और एक जगा से answer 5 by 3 आया, तो 0 कहीं से solve करने प्राया, question में solve करने से 0 कहीं से नहीं आया है, तो मैं 0 क्यों लिखूंगा? तुम 0 कहां से खोज रही है, किदर से 0 आया है? Sir, x is equal to 2 में 0 भी आता है, तो इंक्लूड नहीं करना है? नहीं, देखो, x is equal to 2 पे ये तो 0 होता, जिसे मानलो, x is equal to 2 जब पुट करते, तो ये वाली चीज तो 0 हो जाती, लेकिन ये वाली चीज क्या हो जाती, 2 minus 1, 1 हो जाती, x is equal to 2 पुट करने पे, 0 is equal to 1 आ रहा है, तो अलब, सब्सक्राइब कर रहा है क्या? नहीं, नहीं कर रहा है, क्युम और कुछ-कुछ ना चाहरीगा, I think, तो मारा क्या डाउट हो? Sir, LHS में कभी भी equal to sign नहीं लेते हैं ना sir, value? LHS में कभी भी equal to sign नहीं? always greater than zero, Leko, एक बुला यह बूला यह, Leko, एक क्युम एक बूला लोग Leko, एक कुम एक बूला यह थक्पो, सब्सक्राइब करेंगा अभी मैं काद्रेटिक पर भी आऊंगा फैले देरे अपना लेवल इंक्रीज करेंगा करेंगा सब्सक्राइब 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 में I am explaining once again, इस question में हम लोग को cases क्यों लेने पड़ेंगे, cases इसलिए लेने पड़ेंगे, क्योंकि mod के सामने वाला term है, वो positive और negative output दोनों दे सकता है, क्यों? क्योंकि वो एक linear term है, इसलिए हम लोग को cases लेने पड़ेंगे. तो अब हम लोग ने case लेने के लिए क्या किया? पहले critical point निकाला है. So for finding critical point, what will I do? 3x-2 is equal to 0, मतलब x is equal to 2 by 3. अब x is equal to 2 by 3 आगया हमारा. So case 1 क्या लिया? Case 1 लिया, if x is greater than equal to 2 by 3 और case 2 क्या लिया था? If x is less than 2 by 3 उसके बाद question लिखता हम, mod of 3x-2 is equal to 4-x. अब अगर x 2 by 3 से बढ़ा है, यह x 2 by 3 से बढ़ा है, मतलब यह वाली चीज हमेशा positive होगी. तो mod कैसे open होगा? As it is, 3x-2 is equal to 4-x. 4x is equal to 6. उससे x की value 3 by 2 आदे. अच्छा, क्या 3 by 2 जो है, वो 2 by 3 से बढ़ा होता है कि नहीं होता? होता है, इसका मतलब यह 3 by 2 सैटिस्फाइब कर रहा है. तो यह हमारा one of the answer हुआ. अब ऐसे ही दूसरा case लेंगे. तो यहाँ पर x जो है 2 by 3 से चोटा है. इसका मतलब mod के अंदर वाली quantity negative है. तो यह mod कैसे open होता? माइनस साइन के साथ. तो इस विल बी, minus 3x plus 2 is equal to 4-x. या 2x is equal to minus 2. x is equal to minus 1. फिर मैं देखता है, x is equal to minus 1 इसको साटिस्फाइब कर रहा है कि नहीं? जोको 2 by 3 से चोटा, 2 by 3 से चोटा मतलब इदर, और minus 1 तो कर इदर आता भी है. मतलब यह भी answer का part होता. So, the final answer would be x belongs to minus 1 and b by 3. This will be our final answer. I hope अप तुम लोग को समझ मेह रहा होगा थोड़ा बहुत. Yes, sir. ठीक है? Sanjana आया तुमको? Yes, sir. Good. Okay. So, एक और question देता हूँ. A different type. अब थोड़ा आता different. Okay. तो, तो को करो? तो, तो को करो? इस question का hint जो है, मैंने वो last class में दे दिया. यह समझे. Yes, sir. यहाद है. क्लिको क्योंते हुआ. प्योड़ाँ देता है झाल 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 पहले तो काम क्या होगा प्रिटिकल पॉइंट निकालना मतलब मॉट के अंदर वाले चीज को विरो फूट कर देना वन और टू तो वन एंट टू तो इससे अपने क्रिटिकल पॉइंट्स बन तू आ जाएगा अच्छा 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 अगर तुम द्धान से शुनों तो जो मैं थेयुरी पढ़ाता हूं उसी में जो है छुपा रहता है कुर्श्चन को सॉल करने का तरीकरा तुमको ध्यान से थेयुरी सुन तो अब हम लोग अपने कितने केसे लेंगे तीन केसे लेंगे Case 1 If X is greater than equal to 2 Case 2 If X is between 1 say 2 And case 3 If X is less than equal to Sorry So what are we doing? What are we doing? Mod of X-1 Plus mod of 2X-4 Is equal to X plus 1 Sir 3 answer is 3 Let's do this Now look, X is greater than 2X This X And this X is greater than 2X Always positive Always positive Always positive So X is equal to 3 Listen here Because What do we see? Is the quantity positive or negative in the mod? We don't see this That X is positive or negative Is it okay? So here When X is greater than 2X So 2-1 It means 1 It means 1 It means 1 Positive quantity So How are the two mod open? As it is As it is And here Right hand side X plus 1 So X and X Cancel So 2X is equal to 1 plus 4 Plus 1 6 I think So So X is equal to What is your value? What is your value? 3 Then Then Is it 3 Is our equality Satisfy Yes Sir So 3 is our answer Now Case 2 Case 2 Again Question Mod Mod X-1 Okay X 1 2 So X 1 2 So So What is your value? So A particular value of X And see That the mod Is positive Or negative So I added 1.5 So Here Positive 1.5 Then 3-4 And here Negative So That is How much mod Is it open? As it is As it is Second one With minus sign Is equal to X plus 1 So Minus X Plus 3 Is it I think X value 1 Is it I think value 1 X 1 Is it Inequality Equality So X is equal to 1 No Sir No Okay What is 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 ё what is sad Yes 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 Do Here x is equal to 1 Finally Here He said तो यहां पे तो आ गया तो हमारे x की क्या-क्या value होगी दो value आई एक तो 3i और एक 1i तो x is equal to 1 3 x belongs to इसलिए equality एक ही बार लेने की न स्वर equality एक ही बार लेने की दो-दो बार लेते तो कोई दिक्कत नहीं की तो यहां पे भी 1 आता वहां पे भी वाना था लिखते हम लोग एकी बार प्रगाना था ठीक है तो इस question में किसी student को doubt है नो सर्थ तब को समझ में आ रहा है न कैसा होता है येस सर्थ येस सर्थ अच्छा सर्थ किसी नहीं बोला था कि वापी संटो क्या हुआ मादो क्या हुआ येस प्रीष क्या हुआ पाइंड एक्स चेलो इसकोश्चिन को करूँ पाइंड पाइंड एक्स चेलो इसकोश्चिन को करूँ पाइंड एक्स चेलो इसकोश्चिन को करूँ पाइंड एक्स चेलो इसकोश्चिन को करूँ झीज क्साचिन को अजैंड एक्स चेलो इसकोश्चिन को करूँ पाइंड पाइंड, क्सुन हम झाली को बत्रे पहांड पाइंड आनी सकत झाल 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 पहले चीज़ तो क्या observe कि हम लोगों ने पहले चीज़ यह observe कि राइट हैं साइड जो है एक लीनियर टर्म है और लीनियर टर्म कैसा उट्ट देता है पॉजिटिव नेगेटिव जोन उट्ट देता है इसका मतलब हम लोगों मौट को उपन करना पड़ेगा इसका अगर तुम ग्राफ याद करो इसका ग्राफ कुछ ऐसा होता था ऐसे टाइप का तुम पता है क्रॉस चेक भी कर सकते हो कि 135 है कि नहीं एक बार वन कुट करके देखो दुने एक को ला रहे हैं कि नहीं पुट करके देखो पाइप पुट करके देखो तो अब देखो हम लोग को तो क्या करना है हमारा टार्गेट हная कि मॉ्ट के झी इसका बार उनदायों को अब देखो तो हम लोग में पहला केस क्या लिया केसम आप मॉट की जी इनपृत का पॉज़ेट максим यह वाला का यह नुट का प्वार आला यह case 1 होता है, अचा case 2 क्या होना चाहिए? if x is between 1 से 4 अब case 1 solve करता है if x is greater than equal to 4 or x is less than equal to 1 and question mod of x square minus 5x plus 4 is equal to x minus 1 तो क्योंकि x 4 से बड़ा है और x 1 से छोटा है उस समय ग्राफ से पता चल रहा है कि graph उपर होता है इसका मतलब जो quadratic होता उस whole expression कैसा output दे रहा होता? एक positive output दे रहा होता? तो कैसे open करते? as it is इससे बंजा रहा होता x is square minus 6x plus 5 is equal to 0 so from here we will get x as 1 and 5 क्या 1 हमारे solution set का part है? हाँ है क्योंकि यहाँ पर 1 पर equality है तो 1 है क्या 5 solution set का part है? वो भी है 4 से बड़ा होना चाहिए तो 5 भी solution set का part है मतलब यह दोनों आ गए हमारे अच्छा दूसरा case क्या लेते हैं हम लोग? if x is between 1 से 4 तो उस समय जब मैं question लिखता है इस बार mod के अंदर वारी quantity क्या होती? negative होती तो mod कैसे open हो रहा होता? माइनस sign के साथ x x square minus 4x plus 3 is equal to 0 यह वह वाला quadratic बन जाता इसको simplify करने पर इससे जो है x की दो value आती 1 & 3 अच्छा 1 इस inequality को satisfy नहीं कर रहा है इस वाले case को 1 को reject कर रहते हैं हम लोग 3 जो है वह 1 और 4 के बीच में आ रहा है greater than 4 क्या हुआ सुर आपने condition डाली है x is greater than equal to 4 x is greater than equal to 4 यह यह भी तो condition डाली है x is less than equal to 1 तो 1 इसको satisfy कर दिया होता ना सर तो इसके दो cases नहीं बनाएंगे हां x equal to all greater than 4 और x smaller than all greater इस question को तुम तुम तीन cases में भी बना के कर सकते हैं सर वही किया था हां सेमी आंतर है न हां तीन cases में भी बना के कर सकते हैं इस question को तो थोड़ा lengthy हो जाता हो calculation जाता हो जाता है इसरे case में आता हो पहले case वही आता वही तो क्या रहा हूं answer सेम आता यहां पे हमारा calculation थोड़ा काव होग देखो हम लोग को हमारा focus को ओना चाहिए हम वह सारे interval में एक साथ ले लेंगे जिसके कारण मॉट के उंदर वाली quantity positive हो रही है और वह सारे interval में एक साथ ले लेंगे में मॉट के अदर quelle quantity negative हो रही है जैस़े मानलो say for example sir क्या हुआ अगर उसमें तीन स्टेप लेते तो थर्ड कंडिशन क्या होती पहला केस होता एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू फोर दूसरा एक्स बिट्वीन वन से फोर और थर्ड एक्स लग देन इक्वल टू वन ठीक है यह तीन केस अलग अलग ले सकते थे अब जैसे मानलो एक ही मौड है इसे मौड ऑफ एक्स है और यह एक्स का ग्राफ है और यहां पर कुछ लिखा हुआ है इसे लिखा हुआ है यहां पर एक्स को उपन करने के लिए अगर मैं दो केस लूँ देन अलसु इटिस अफिशन वो दो केस कौन-कौन सा लूंगा ग्राफ किन-किन एक्स के लिए ग्राफ ऊपर है ऑर किन-किन एक्स के.लिए ग्राफ नीच है तो दो को ऊपर वाला ग्राफ यह वाला उग और यह वाला उगौक अगर case 1 as if exit between 1 2 or exit between 3 4 उस समय क्या होता कि ग्राफ उपर हो रहा होता मतलब वहल एक्सप्रेशन कैसा उट्पुट दे रहा होता एक पॉजिटिव आउट्पुट दे रहा होता सब को आर ही बात समझ में और दूसरा case अगर मेरे को लेना रहता तो मैं दूसरा case हैसा लेज़ता लेज़ देन वार जेटो यह वाला औरेंज वाला जो है उसमें ग्राफ नीचे तो हम एंड में यूनियन का केसेस का मतलब केसेस का यूनियन क्यों लेता है कि केसेस के बीच में हमेशा और लगता है केस 1 हो या केस 2 हो और और का क्या मतलब होता है यूनियन ठीक है तो केस 2 में मैं क्या कर सकता था ऐसे केस ले सकता है इस एक्से लेस देन 1 और एक्से बिट्वीन 2 से 3 और एक्से ग्रेटर देन 4 तो इससे क्या होता हमारे को कि हम लोग को बस दो बार ही इक्वेशन को सॉल करना पड़ता और अगर जिस तरीके से तुम सोच रहे हो उस तरीके से तो मेरे को एक, दो, तीन, चार, पांच केस लेना पड़ता है उसमें भी 1, 2, 5 से माता नो सर इसमें भी जो फाइनल आंसर आना है वो से माता लेकिन पांच केस लेना यू कैन अज्यूम की कितना है टिक काम हो जाएगा अच्छा अब तुमको लग रहा हो अभी सर फिर उस वाले कोश्चन में हमने तीन केस क्यों लिए तेक इधर कोई कोश्चन था ना इसमें हम लोग ने तीन केस क्यों लिए इसमें अगर तुम देखो तो वी टुक थी केसे केस वान, केस टू, केस थी ये इसलिए लिए एकानिक शच को यहाँ पर दो मौड टम्स थे अगर एक ही मौड टम होता ना तो अम लोग एतनी दिक्कत नहीं होती यहाँ पर दो मौड टम्स है इसल्य हम लोग को अलग अलग केसे लेने ही पड़े अतर से मानलोग कि हमारे पास कुछ ऐसा हो जाये question कि mod of x square minus 3x plus 2 plus mod of x minus 4 plus mod of x minus 5 is equal to 3x plus 7 से मान लो ऐसा question हो जाए यहां पर critical point क्या था? 1 and 2, इसका critical point? 4 और इसका critical point? 5 तो 1, 2, 4, 5 इसको number line पर plot करके अब इस बार हम लोग को 5 cases लेने पड़ते हैं क्यों? क्योंकि यहां पर अलग-अलग mods हैं बहुत सारे mods हैं अगर एक से जादा होगा तब सब cases लेने के अगर एक से जादा जगह mod होगा तो सब cases लेना पड़ेगा और अगर बस एक ही में mod है और यह जो graph है वो किसका graph है? इस FX का ही केवल graph है तो हम लोग दो case में काम चला सकते हैं क्योंकि होता क्या है कि जब बहुत जगह mod है तो किसी interval में कोई positive आएगा, कोई negative आएगा तो हम लोग को हर एक interval को अलग से solve करना पड़ेगा वैसे इतना लंबा question आने वाला नहीं है कभी but just I am trying to make you understand so is this thing clear? yes sir अब लोग एक बार चाट बॉक्स में कमेंड करो ये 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 स्क्रीन को उपर लिए ये येखिए भी ये क्या हाग मेंद है? क्या वागा संहीन ना? क्या दाउट है? can you show the screen up? अच्छा अच्छा सर वो सीए के लिए प्रैक्टिस का से करे सीए के लिए वह ने ग्रुप पे एक बूग डाली दी न सेंगेज सेंगेज सर वो चाप्टर के एंड में हम से क्यूज है वो सब वो सब करो at least तुम चैप्टर के सॉल्ड एक्जामपल्स भी पढ़ जाओगे न मतलब अगर तुम बुक को खोलोगे तो उसमें सॉल्ड एक्जामपल्स है थियोरी है फिर कॉंसेप्ट एप्लिकेशन एक्सराइब थोड़ी सी थोड़ी पढ़ाई इसके बेसिस पर कुश्चन्स तुम इन तीनों को भी तरलोगे जदैन आवल्सो इसके वैल एंपोट उसरी सी एक टेंवधार है सरथ ये टेस्ट टेस्ट के आने वाला है या मॉडलिक उडलिक नहीं आगा टेस्ट अके सर्थ सरथ पिर संड कर दोगी क्या पिर संड कर होंगे यापती क्या बोल रहाँ पर इसे सेंड करने बोल रहा हूँ तो अब देखो, लेट मी सुमराइज क्या क्या बाते ध्यान रखनी है और मौडिलर सिक्वेशन सर खतम हो गया खतम हो गया चाप्टर नहीं, आज का टाइम खतम होने वाला है तो जो पढ़ा है उसको बस सम्मराइज कर रहा है तो जैसे मानलो, mod of fx is equal to a जहांपे अगर a positive है fx is equal to plus minus a और अगर a negative है तो no solution जहांपे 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 उसके बाद mod के अंदर वाला always positive है मतलब इस mod का significance कटम ही हो गया तब हम लोग को क्या solve करने की जोरत चाहिए कि fx is equal to px सुर्व करना चाहिए सर अभी जो second point लिखना है सर वाह से एक बार वापिस क्या समझाया repeat करोगे यह वाला ना हाँ सर यह और other fx positive है जिसे मानलो कहीं question है mod of x is 4 plus 1 is equal to x plus 3 से ऐसा है mod of x square plus 1 is equal to x plus 3 अगर तुम observe करो तो mod के अंदर वाली quantity always positive है हाँ sir इसको अम लोग डारेक्नी कटलेंगे as it is जो माद के अंदर वाली quantity always positive always positive x square plus 1 is equal to x plus 3 x square minus x minus 2 is equal to 0 इससे x क्या जाएगी 2, minus 1 फिर तीसरा सीनारियो कि mod of fx is equal to px है और fx जो है always negative वाली quantity है अगर से not possible नहीं मैंने px नहीं बोला always negative मैंने क्या बोला fx always negative थीक है थीक है मॉट के अंदर अगर always negative quantity है तो वह कैसे open होगा with minus sign यह एक इक्वेशन जनरेट होगा उसको solve करना है उससे तुमारी x value आजाएगी ठीक है फोर्थ है कि mod of fx is equal to px है यह पी एक्स भी positive negative दोनों हो सकता है और fx भी positive negative दोनों हो सकता है तो यहां पे we need to take cases अब मैं तुमको उपर वाले examples जो हम लोग ने solve किये हैं वो दिखाता हूँ जो question solve किये जैसे अगर तुम यह वाला question देखो mod of x square minus 5x plus 4 is equal to x minus 1 x minus 1 linear term है तो वो positive negative दोनों हो सकता का and x square minus 5x plus 4 यह ऐसा वाला quadratic है तो यह भी positive negative दोन हो सकता का इसलिए हम लोग ने क्या टिया cases लिए to solve the question इसलिए हम लोग ने क्या किया cases लिए to solve the question इससे पहले वाला भी example देखो जैसे यह है यह variable quantity है तो यह पे भी हम लोग को क्या करना पड़ा cases लिए to solve the question so तुमको यह जो 5-4 point बताया है उसको एद्धम ध्यान से रखना है दिमाग में यह point मतलब before attempting the question यह करो यह देखो कि भाई इन चारो points में से कौन से वाले में हमारा question lie कर रहा है और फिर उसके बाद उस question को solve करने जाए ठीक है यह समझ में आया है सबको yes sir yes sir okay तो आज का जो लेक्चर है इसको जरूर से रिवाइस करना okay sir yes sir इतने minor minor points है कि जब तक तुम एक बार खुद से नहीं पड़ोगे तो clear नहीं होगा okay sir okay sir video lecture गर पर जाके वापस पर से देखना जब अपलोड हो जाएगा पढ़ेंगे yes अभी हम लोग ने क्या पढ़ा modulus modulus inequality मतलब उसमें यूजवाता ना इसमें इछले वाले inequalities में थोड़ा यूजवाता तो सार ने थोड़ा बता दियाता चलो ठीक है अपने तूरा पढ़ेंगे वाप ठीक है तो अजके लिए अपने इतना ही करते हैं ड्रोजवाता ही यूजवाता पार पार है यू थोडिए झावता ऑने थैड यूजवाता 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 पहले इस झाल झाल